हलो दोस्तो आज मैं आपको बीच एक ऐसी कहानी लेके आऊ हूँ जिसे सुनकर आपके मन में साहस दोड़ेगा चले ये कहानी को स्टार्ट करते हैं ये कहानी है एक देशी गाओं के लड़के की जो उसकी बीरता की वज़े से जाना गया ये कहानी है बिहार की बिहार की छोटे से देशी गाओं में रामू नाम का एक लड़का रहता था रामू के माता पिता किसान थे और वे अपनी मनहस से परिवार का पालन पोसर्ड करते थी रामू भी अपने माता पिता की माता पिता की मदद करता था और गाओं के सभी लोगों का प्रिय था उसके मंदारी बहादरी और निड़ता के काडल लोग उसे देशी गाओं का वीर कहते थी एक दिन गाओं में खबर फैली कि पास के जंगल में एक विसाल काय भागा गया और उसने कई जनुरों को मार डाला है गाओं के लोगों बहुत डर गएं और उन्होंने अपने बच्चों को घर से बाहर ना निकलने के सला दी लेकिन रामु ने ठाल लिया कि वो इस बाग का सामना करेगा और इस गाओं को इस मुसीवत से बचायेगा रामु ने अपने दोस्तों मोहन, सुमन और गीता को अपनी योजना बताई उन्हें मिलकर एक जाल बनाने का विचार किया और बाग को पकड़ने की योजना बनाई वो चारों जंगल की और निकल पड़े, अपने साथ कुछ खाने पीने की समान और जाल लेकर निकल पड़े जंगल मर पहुँचकर उन्हें देखा कि बाग की आवाज सुनाई रही थी रामु ने अपने दोस्तों को समझाया कि वो सब मिलकर बाग के जाल को और खीचेंगे रामु ने बहादरी से बाग का सामना किया और उसे जाल की और खीच लिया मौहन, सुबन और गीता ने भी रामु का साथ दिया और आखरिकर उन्हेंने बाग को जाल में फसा लिया गाओ के लोगे गाओ के लोग रामु और उसके दोस्तों की बहादरी की खबर सुनकर बहुत खुजी हुए उन्हेंने रामू को देशी गाओं का वेग का खिताब दिया और उसकी तारिक थी रामू की बहादरी और इमंदारी ने सवी को प्रियत किया और गाओं में एक नया जोस भराया रामू की ये देशी कहानी पूरे गाओं में मसूर हो गई और लोगों ने उससे सीख ली कि साहस और निडड़ता से किसी भी मुसीबत का सामना किया जा सकता है रामू ने साबित कर दिया कि सचा बेर वही होता है जो अपने गाउ और लोगों की सुरचा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है इस तरह रामू ने अपने बहादर से ना क्यावल अपने गाओं को बचाया बलकि लोगों को ये भी सिखाया कि सचाई और विमंदारी की ताकत किसी भी मुसिबत को हरा सकती है देशी गाओं का बीर रामू हमेशा के लिए गाओं के लोगों के दिल में बस गया और उसकी काने सबीको पिड़ा का स्रोत बन गई